Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की वीडियो में आप सभी स्टूडेंट्स के लिए 5 नए नोटिफिकेशंस। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि आप में से काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स थे जिनको ignou की तरफ से प्रमोट किया गया था और आपके मार्क्स आपके Grade Card में भी अपडेट कर दिए गए थे, जिन्हें अभी हटा दिया गया। साथ ही दोस्तों, आप में से काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके स्टडी सेंटर को ignou की तरफ से चेंज किया गया है। सो दोस्तों, आप इन नोटिफिकेशंस को ध्यानपूर्वक देखिए। सबसे पहले बात करते हैं आप में से उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने जून 2021 टर्म एंड एग्जामिनेशंस के लिए अपीयर किया था। आपके रिजल्ट की एक और नई अपडेट की गई है 11 अक्टूबर को। सो आप अपने रिजल्ट्स चेक कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, आपके Grade Card को अभी अपडेट नहीं किया गया, लेकिन आप में से काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्हें पहले प्रमोट किया गया था और उनके मार्क्स उनके Grade Card में भी अपडेट कर दिए गए थे। और काफ़ी स्टूडेंट्स के इसी टाइप के कंप्लेंट्स आ रहे हैं कि उनके मार्क्स अभी Grade Card में से हटा दिए गए। सो फ्रेंड्स, आपको इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ignou की तरफ से आपके ग्रेड कार्ड्स को अभी एक बार अपडेट किया जा रहा है। आपके मार्क्स की कैलकुलेशन सही से नहीं हो पाई, जिसकी वजह से उन्हें हटा दिया गया और जल्दी ही आपके मार्क्स को फिर से अपडेट कर दिया जाएगा। सो आप इसके लिए ज़्यादा वरीड ना रहें। अभी बात करते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन के बारे में। यह है जम्मू रीजनल सेंटर के स्टूडेंट्स के लिए। जम्मू रीजनल सेंटर के जो भी स्टूडेंट्स MAPC programme के हैं, आपका टर्म एंड एग्जामिनेशन जून 2021 का online project viva voce conduct किया जाएगा। इसके लिए आपकी सभी डिटेल्स यहीं पे दे दी गई, सो आप इन्हें चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट नोटिफिकेशन है फिर रांची रीजनल सेंटर के स्टूडेंट्स के लिए। रांची रीजनल सेंटर के जो भी स्टूडेंट्स जिनका BPCL 007 या BPCL 008 का ऑनलाइन प्रैक्टिकल काउंसलिंग शेड्यूल जारी किया गया है, वो इसको चेक कर सकते हैं। यहीं पे आपको गूगल मीट का भी लिंक दे दिया गया। इसके बाद में नेक्स्ट नोटिफिकेशन आता है फिर कोलकाता रीजनल सेंटर के स्टूडेंट्स के लिए। कोलकाता रीजनल सेंटर की तरफ से एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें आप में से काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके स्टडी सेंटर को अभी बदल दिया गया, आपके स्टडी सेंटर को चेंज कर दिया गया। सो आप सभी स्टूडेंट्स तुरंत अपना नया वाला स्टडी सेंटर चेक कर लीजिए। साथ ही दोस्तों, अगर आप अभी तक अपने असाइनमेंट जमा नहीं करवा पाए तो आपको अभी अपने असाइनमेंट्स न्यू वाले स्टडी सेंटर में जमा करवाने होंगे। सो एक बार मैं पहले आपको ये बता दूं कि कौन कौन से ऐसे रीजनल सेंटर्स हैं जिनकी तरफ से आपके ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिशन की गाइडलाइंस जारी की गई हैं। इसमें सबसे पहले है दिल्ली 1, दिल्ली 2, दिल्ली 3, नोएडा, जोधपुर, मदुरई, कोचीन, मुंबई, पुणे, कोलकाता, जम्मू, बेंगलोर, बीजापुर और जोरहाट। दोस्तों ये ऐसे रीजनल सेंटर्स हैं जिनके तरफ से आपके असाइनमेंट सबमिशन की गाइडलाइंस जारी कर दी गई। इनके अलावा जो भी रीजनल सेंटर्स हैं, आप सभी स्टूडेंट्स एक बार अपने रीजनल सेंटर को मेल कर दीजिए कि आप असाइनमेंट सबमिशन की गाइडलाइंस जारी कर दें। या तो ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिशन किया जाएगा या फिर ऑफलाइन, क्योंकि अभी आपके असाइनमेंट सबमिशन के लिए सिर्फ 20 दिन का ही वक्त बाकी रह गया है। ऐसे में अगर आपके रीजनल सेंटर की तरफ से कुछ गाइडलाइंस आ जाती हैं तो अच्छा रहेगा, अदरवाइज आप सभी स्टूडेंट्स अपने असाइनमेंट्स अपने अपने स्टडी सेंटर्स पे ऑफलाइन जमा करवा सकते हैं। आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, आप में से जिन भी स्टूडेंट्स ने अभी तक अपने असाइनमेंट जमा नहीं करवाए, जल्दी से जल्दी आप अपने असाइनमेंट जमा करवा दीजिए। आपके असाइनमेंट सबमिशन के लिए 31 अक्टूबर की लास्ट डेट दी गई है। जिन भी स्टूडेंट्स ने जुलाई 2021 सेशन में अपना न्यू एडमिशन करवाया है या फिर अपना री रजिस्ट्रेशन करवाया है, आपको अपने असाइनमेंट नेक्स्ट ईयर मार्च और अप्रैल के महीने में जमा करवाने होंगे। आपके भी असाइनमेंट के सॉल्यूशन अभी हमारे पास में अवेलेबल हैं। सो जिन भी स्टूडेंट्स को अपने असाइनमेंट्स के लिए सोल्ड असाइनमेंट चाहिए, आप डायरेक्टली मुझसे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करके अपने असाइनमेंट्स के लिए सॉल्यूशन PDF मुझसे परचेज कर सकते हैं। दोस्तों अभी जो कोलकाता रीजनल सेंटर के जो भी स्टडी सेंटर चेंज किए गए हैं उनकी लिस्ट आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे बताया गया है, due to some technical reasons you have been shifted to the nearest possible learner support centre. और यहाँ पे बता दिया गया है कि कौन कौन से ऐसे स्टडी सेंटर्स हैं जिनको अभी बंद कर दिया गया और जो न्यू वाला स्टडी सेंटर है उसकी भी सभी डिटेल्स यहीं पे दे दी गई। आप सभी स्टूडेंट्स इसे ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और दोस्तों आप सभी स्टूडेंट्स से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ में मैक्सिमम शेयर करें सो that सभी स्टूडेंट्स को इसके बारे में जानकारी मिल पाए। यहाँ पे उन सभी स्टूडेंट्स की लिस्ट भी दी गई है जिनके स्टडी सेंटर को अभी चेंज किया गया है। सो आपका जो भी सेशन है आप उसी सेशन को यहाँ पे ओपन करके और उस लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हैं। जिन भी स्टूडेंट्स ने जनवरी 2020 में फ्रेश एडमिशन करवाया था उनकी लिस्ट यहाँ पे दी हुई है। जुलाई 2020 में अगर फ्रेश एडमिशन करवाया था तो आपके लिए सेकंड वाला लिंक दिया हुआ है। इसी तरीके से अलग अलग सेशंस के लिए अलग अलग लिंक दिए हुए हैं, आप इनको ओपन करके और अपना नाम इनमें चेक कर सकते हैं। सो जैसे कि आप जानते हैं कोलकाता रीजनल सेंटर की तरफ से पहले आपके असाइनमेंट सबमिशन के लिए गूगल फॉर्म जारी किया गया था और यहाँ पे आपको अपना स्टडी सेंटर कोड भी डालना था। सो जो भी आपके अभी नए वाले स्टडी सेंटर आपको अलॉट किए गए हैं, अगर आप अभी अपना असाइनमेंट जमा करवा रहे हैं तो आपको न्यू वाला स्टडी सेंटर कोड यहाँ पे मेंशन करना होगा। सो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने के साथ साथ आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ में फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर कर दीजिएगा। साथ ही दोस्तों आप अगर चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके पास में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you friends.